जनक जो घटनाक्रम देखने को मिला राजधानी जयपुर में, कहाँ लापरवाही रही प्रशासन?
कहां लापरवाही नहीं रही, लापरवाही कहां रही, कहां नहीं रही। हजार बार सिक्योरिटी मांगी थी, राजपूत सभा ने मांगी थी, भवानी निकेतन ने मांगी थी, हमारे सारे क्षत्रिय संघ ने मांगी थी और खुद ने मांगी थी। मैं सरकार में था, मैंने कहा था इसको सिक्योरिटी दो, और उनके पास वो ए के फिफ्टी सेवन जैसे, ए के फोर्टी सेवन जैसे हथियार हैं, उनसे ये अपनी हिफाजत नहीं कर पाएगा, इसको सिक्योरिटी दी जाए दी जाए, लेकिन नहीं दी गई। और इसके अंदर सरकार के पास ये इनपुट था कि इसकी जान को खतरा है, पुलिस के पास था ये इनपुट, गृह मंत्रालय के पास ये इनपुट था, उसके बावजूद आंख मीच के उसको हत्या करने के लिए सारे अवसर हमारी सरकार ने और पुलिस ने हत्यारों को उपलब्ध कराए।
अभी पाँच से छह घंटे हो गए, कई सारे सीसीटीवी फुटेज मिले, लेकिन अपराधियों तक पुलिस नहीं पहुंच पाई है।
अपराधियों को पुलिस पुलिस खुद ही अपराधी है। कहीं कहीं नाकेबंदी नहीं है। मैं मैं झुंझुनू से आ रहा हूं, कहीं नाकेबंदी नहीं है, एक जगह मुझे नाकेबंदी नहीं मिली। इसके अंदर किसी को नहीं रोका, कहीं है ही नहीं नाकेबंदी।
पुलिस प्रशासन सिर्फ इतना कह रहा है कि हम लगातार जो अपराधियों को पकड़ने में तत्परता दिखा रहे हैं, नाकेबंदी की जा रही है, इसके अलावा कोई बयान नहीं दे रही है पुलिस अभी।
देखिए, कहीं नाकेबंदी नहीं है, ये आतंकवाद है हमारे समाज के साथ। राजपूत समाज के वीरेंद्र सिंह का मर्डर किया, आनंदपाल सिंह का मर्डर किया, पुलिस ने किया, और वीरेंद्र सिंह का, वीरेंद्र हमारे मनोज के गोली मार दी गई, आंख में गोली लग गई, किस्मत से ऊपर वाले की दुआ से बैठा। हमारे कितने लोगों को मार दिया, रोज हमारे लोगों को मारता है, किसी को पुलिस मारते हैं, किसी को गुंडे मारते हैं, ये नहीं चलेगा।
समाज की अब किस तरह से मांग और धरना प्रदर्शन कब तक चलेगा?
देखिए, हम कोई मांग नहीं करते, हम सीधी सी एक ही बात आ रहे, इंटेलिजेंसी इनपुट होने के बाद कि इसकी जान को खतरा है, बार बार सिक्योरिटी मांगने के बाद उसको सिक्योरिटी नहीं देना, ये जांच का विषय है। इसके लिए हम न्यायिक जांच की मांग करते हैं। हाई कोर्ट के वर्तमान जजेस की न्यायिक जांच कराए, बाकी की जो मांगे हैं बातें होंगी समाज के लोग बैठ के तय करेंगे।
तो ये है पूर्व जो विधायक और मंत्री रहे Rajendra Gudha, वो भी लगातार जो इस पूरे मामले को लेकर जो लापरवाही है पुलिस और प्रशासन की और सरकार की जो लापरवाही है, घनघोर लापरवाही यहाँ पर बता रहे हैं। और कहा जा रहा है कि अब ये जो त्वरित जो न्याय है वो देने की मांग करें, कर रहा, कर रहा है समाज, और जो आरोपी हैं उनको तत्काल प्रभाव से गिरफ्तार किया जाए।